नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी अपडेट दे दूं आपको पंजशीर के बारे में। आपको पता ही होगा, पंजशीर आज की तारीख में एकमात्र ऐसा इलाका है अफगानिस्तान में जिसे तालिबान कंट्रोल नहीं करता। तो पिछले 24 घंटे से पंजशीर और तालिबान के बीच में बातचीत हो रही थी, लेकिन आपको बता दूं कि ये बातचीत भी समाप्त हो चुकी है। पंजशीर के लड़ाकों ने साफ कर दिया है कि वो तालिबान के साथ कोई भी समझौता नहीं कर रहे हैं और तालिबान के साथ उनकी लड़ाई जारी रहेगी। तो चलिए अब चलते हैं अपनी मेन खबर पर। दरअसल आपको पता ही होगा कि जब से अफगानिस्तान का युद्ध शुरू हुआ था तभी से लेकर कल तक तालिबान ने एक ही राग गाया हुआ था कि वो कभी भी दूसरे देश पर हमला नहीं करेंगे, ना ही दूसरे देश के अंदरूनी मामलों में दखल देंगे। यहाँ तक कि कश्मीर पर भी उन्होंने भारत को कहा था कि आप निश्चिंत रहिए, हम कश्मीर में कभी भी दखल अंदाजी नहीं करेंगे। लेकिन आज तालिबान के जो प्रवक्ता है, जो कल शांति का राग गा रहे थे, आज उन्होंने अपने जहरीले जो इरादे हैं वो दुनिया के सामने रख दिए हैं। जो तालिबान के प्रवक्ता है सुहेल शाहीन, स्क्रीन पर आप देखिए, जहां पर भी तालिबान का नाम आपने सुना होगा पिछले दो महीनों में, इस चेहरे को आपने खूब देखा होगा। दरअसल तालिबान की तरफ से दुनिया के सामने ये तालिबान का पक्ष रख रहे थे और पूरी वर्ल्ड मीडिया को इस अकेले व्यक्ति ने ही हैंडल करके रखा हुआ था अभी तक। यानी कि तालिबान का एक बहुत ही प्रोमिनेंट और बहुत ही इंपॉर्टेंट फेस हैं सुहेल शाहीन। इन्होंने आज बीबीसी को एक इंटरव्यू दिया और इस इंटरव्यू में इन्होंने कहा कि ये दुनिया भर के जितने भी देश हैं वहाँ पर मुस्लिमों के खिलाफ जितने भी अत्याचार हो रहे हैं, तालिबान अब उनके खिलाफ बोलेगा। यही नहीं, इन्होंने स्पेशली कश्मीर का मेंशन किया और कहा कि जी कश्मीर पर तालिबान को पूरा हक है बोलने का और वो कश्मीर के मुसलमानों की आवाज़ उठाएंगे भी। हालांकि इन्हें समझ में आ गया होगा कि इन्होंने बहुत ही गलत बात बोल दी, इसलिए फिर साथ साथ इन्होंने जोड़ दिया कि जी हम सिर्फ बात करेंगे, हम ऐसा नहीं कि यहाँ पर कोई मिलिट्री ऑफेंस स्टार्ट कर देंगे, हम कोई अटैक करेंगे या आतंकी भेजेंगे, हम ऐसा नहीं करेंगे। लेकिन दुनिया के अलग अलग फोरम पर, चाहे वो ओआईसी हो, चाहे वो सार्क हो या आगे चलकर यूनाइटेड नेशन हो, हम हर जगह मुस्लिमों की आवाज़ उठाएंगे। ये बात इन्होंने बिल्कुल ऑन रिकॉर्ड कही है। हालांकि मुझे एक चीज़ अजीब ये लगी कि जब ये व्यक्ति कश्मीर पर बोल रहा था तो जो बीबीसी का एंकर है उसने एक बार भी ये नहीं पूछा इससे कि ये उइगर मुस्लिम पर आवाज़ क्यों नहीं उठाता है, जहां पर मुस्लिमों को कैद करके रखा जाता है, उनकी मस्जिदें खुलेआम तोड़ी जा रही हैं, मुस्लिमों को दाढ़ी तक रखने का अधिकार नहीं है या नमाज भी नहीं पढ़ सकते वो। तो ऐसी हालात में ये उस पर तो नहीं बोल रहा, लेकिन कश्मीर पर इसे बोलने का पूरा हक है। लेकिन मुझे लगता है कि जो हुआ सही ही हुआ। देखिए, भारत में बहुत सारे ऐसे तथाकथित बुद्धिजीवी लोग थे जो भारत सरकार पर दबाव डालना चाह रहे थे कि आप तालिबान को रिकॉग्नाइज कीजिए, आप तालिबान से दोस्ती बढ़ाइए। ये उनके लिए भी एक तमाचे जैसा ही है कि तालिबान के जहरीले इरादे कुछ और ही हैं, इनका भारत के साथ दोस्ती रखने का कोई भी इरादा है ही नहीं। हालांकि आपका तालिबान के इस स्टैंड पर क्या व्यू है, कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Thank you very much watching video.